हेलो, इस वीडियो में हम Pivot Chart के बारे में सीखेंगे। पिछली वीडियो में हमने पाइवोट टेबल के बारे में डिटेल में जाना था। Pivot Chart में हम बहुत सारी डेटा का मनचाहे ढंग से चार्ट बना सकते हैं। इस डेटा को हम सेलेक्ट करेंगे, ये सारा डेटा जितना भी चाहिए उतना सेलेक्ट करेंगे। ये सारा डेटा हमने सेलेक्ट किया। अब इस डेटा का हमने Pivot Chart बनाना है, तो इसको करने के लिए हम इंसर्ट टैब पे जाएंगे। इंसर्ट टैब पे जाने के बाद यहाँ पे Pivot Chart, यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे Pivot Chart यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जितनी भी रेंज हमने सेलेक्ट की हुई है ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है न्यू वर्कशीट। अगर हमें न्यू वर्कशीट पे काम करना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। अगर हमें इसी वर्कशीट पे ये Pivot Chart बनाना है तो हम इस पे क्लिक करेंगे सेकंड पे। तो हमें नई वर्कशीट पे ये Pivot Chart बनाना है तो हम फर्स्ट पे क्लिक करेंगे न्यू वर्कशीट, और इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये न्यू वर्कशीट यहाँ पे ओपन हो जाएगी। यहाँ पे ये जो दिया गया है यहाँ पे रिपोर्ट जनरेट की जाती है। इसके बाद यहाँ पे जो है ये चार्ट क्रिएट किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे राइट हैंड साइड में Pivot Chart फीड दी गई है, तो इसको हम यहाँ से थोड़ा कम करेंगे, यहाँ पे ये कम की। इसके बाद क्या करेंगे हम, जो भी हम यहाँ से फील्ड चेक करेंगे इसकी रिपोर्ट यहाँ पे बन जाएगी। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे फर्स्ट यहाँ पे कस्टमर नेम, इस फील्ड को यहाँ पे रिपोर्ट पे लाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे यहाँ पे इसको चेक करेंगे। इसको चेक किया, चेक करने के बाद ये देखो ये जो है इसकी रिपोर्ट यहाँ पे बन जाएगी कि ये जो कस्टमर नेम है कौन-कौन से हैं। यहाँ पे दिया गया है अमित, बॉबी, जितेंद्र, मदन, मोहित, साहिल, सुरेश, ये सभी जो है कस्टमर नेम है। कस्टमर नेम के बाद आइटम नेम, इन्होंने कौन-कौन सी आइटम खरीदी हुई है उसको अगर हम यहाँ पे लाना चाहते हैं रिपोर्ट में तो हम सेकंड पे चेक करेंगे इसको। ये आइटम नेम यहाँ पे इसको चेक किया, इसको चेक करने के बाद ये देखो यहाँ पे आइटम नेम आ जाएंगे साथ में। ये जो ग्राफ का एरिया है यहाँ पे इसको बड़ा कर लेते हैं, ये ये बड़ा कर लिया, ये बड़ा करने के बाद ये हमने इसको बड़ा किया। ये दो फील्ड यहाँ पे चार्ट के एरिया में यहाँ पे इंसर्ट हो गई है, एक है कस्टमर नेम और दूसरा है आइटम नेम। अभी तक यहाँ पे इसका चार्ट नहीं बना है। अब जब हम तीसरी फील्ड पे क्लिक करेंगे प्राइस वाली, तो यहाँ पे ये चार्ट बन जाएगा। ये देखो चार्ट ये फील्ड पे गए और फील्ड पे जाने के बाद यहाँ पे प्राइस पे हमने इसको चेक किया।
चेक करने के बाद ये देखो यहाँ पे इसका चार्ट बन के आ जाएगा। तो चार्ट ये देखो जैसे ये रिकॉर्ड दिया गया है, ये रिकॉर्ड अमित, इसने क्या लिया हुआ है कीबोर्ड, तो ये देखो फर्स्ट पे ये चार्ट बना हुआ है, ये अमित है नेम और इसने कीबोर्ड लिया हुआ है और ये कितने का लिया हुआ है, ये प्राइस है यहाँ पे 800। तो ये देखो ये जो ग्राफ है यहाँ से 800 तक गया है ये। तो दूसरा है यहाँ पे बॉबी एलसीडी ली हुई है, तो ये देखो बॉबी नेम है, एलसीडी ली हुई है और इसने कितने की ली हुई है ये 5000। तो ये देखो इसका जो ये चार्ट है ये 5000 यहाँ तक गया है। इसके बाद अगला है जितेंद्र, इसने क्या लिया हुआ है स्पीकर, तो ये देखो ये जितेंद्र नेम है, इसने स्पीकर लिया हुआ है, कितने का लिया हुआ है ये 660, ये देखो यहाँ पे ये इसका प्राइस है, तो ये इसका चार्ट यहाँ पे बना हुआ है। इसी प्रकार ये आगे है, ये देखो मदन, इसने एलईडी ली हुई है, तो ये मदन नेम आ गया, एलईडी ली हुई है, कितने की ली हुई है यहाँ पे ये चार्ट बना हुआ है 6000। तो इसी प्रकार ये आगे भी चार्ट बने हुए हैं, तो ये चार्ट बन के यहाँ पे आ जाता है। आने के बाद अगर हम इसको फ़िल्टर करना चाहते हैं, अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे पास ये अमित, बॉबी, जितेंद्र, मदन, मोहित, साहिल, सुरेश, ये सभी नेम यहाँ पे नहीं आए, हमें केवल ये तीन नेम यहाँ पे आए, इनका ही चार्ट बन के आए, तो अमित, बॉबी और जितेंद्र, और बाकी का चार्ट हमारे पास यहाँ पे नहीं आए, तो हम इसको यहाँ से फ़िल्टर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ये सभी यहाँ पे चेक है, इसको अनचेक कर देंगे। यहाँ पे अनचेक किया, अमित का चार्ट चाहिए, बॉबी का चाहिए और जितेंद्र का चाहिए, तीन का चाहिए, तो इनको हमने तीन को चेक कर लिया। चेक करने के बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे जिसके ऊपर हमने चेक किया था वो यहाँ पे चार्ट बन के आ गया। ये अमित, इसका चार्ट यहाँ पे बन के आ गया, यहाँ पे बॉबी, इसका चार्ट यहाँ पे बन के आ गया, और ये जितेंद्र, इसका चार्ट यहाँ पे बन के आ गया। और ये देखो रिकॉर्ड भी यहाँ पे ये तीन का आ गया, अमित, बॉबी और जितेंद्र। अगर हमें यहाँ पे सभी नेम चाहिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे कस्टमर नेम पे जाएंगे, फिल्टर पे, और यहाँ पे इसको सेलेक्ट ऑल, यहाँ पे इसको चेक करेंगे। तो चेक करने के बाद ये देखो सभी यहाँ पे चेक हो जाएंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे, तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे कस्टमर नेम सभी यहाँ पे आ जाएंगे।
इसके बाद यहाँ पे सेकंड फिल्टर लगा हुआ है आइटम नेम। तो आइटम नेम अगर हम यहाँ पे चाहते हैं कि हमारे पास जो आइटम है, सपोज़ करो हमें यहाँ पे एलईडी चाहिए और पेन ड्राइव चाहिए, इनका चार्ट यहाँ पे बन के आए, बाकी यहाँ पे हमें नहीं चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे यहाँ पे आइटम नेम फिल्टर पे जाएंगे और यहाँ पे इसको सभी को अनचेक करेंगे। अनचेक करने के बाद अब हमें क्या क्या चाहिए, जैसे एलईडी इसका चार्ट चाहिए और इसके बाद आगे पेन ड्राइव इसका चार्ट चाहिए, दो का चार्ट चाहिए, दो को हमने यहाँ पे चेक कर लिया। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे एलईडी इसका चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। इसके बाद पेन ड्राइव इसका चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। तो ये देखो आइटम के हिसाब से भी हम इसको फिल्टर कर सकते हैं और इसका चार्ट यहाँ पे बना सकते हैं। अगर सभी आइटम का चार्ट चाहिए तो फिर हम यहाँ पे जाएंगे, आइटम नेम फिल्टर पे जाएंगे और यहाँ पे इसको सेलेक्ट ऑल इसको चेक कर देंगे। ये देखो चेक किया, चेक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो सभी आइटम्स का यहाँ पे चार्ट बन के आ जाएगा। तो इस तरह से हम इसको फिल्टर भी कर सकते हैं। इसके बाद आगे है सेल्स, अगर ये चाहिए तो ये सेल्स भी साथ में ऐड हो जाएगी। तो यहाँ पे देखो ये सेल्स, यहाँ पे हमने इसको चेक किया, चेक करने के बाद ये देखो ये जो चार्ट था ये चेंज हो गया। अब यहाँ पे प्राइस भी साथ में लगा हुआ है, ये देखो ये है प्राइस 800 और ये आगे जो है ये हुई है सेल्स। तो सेल कितनी हुई है ये अमित, तो ये देखो जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसे ये बता रहा है वैल्यू 800 कि अमित ने ये जो कीबोर्ड लिया हुआ है 800 का है, आगे इसकी सेल कितनी हो रही है ये देखो इस पे क्लिक किया तो ये बता रहा है 8000 ये सेल हो रही है। इसी प्रकार ये आगे एलसीडी बॉबी ने ली हुई है, तो इस पे चार्ट पे क्लिक करेंगे तो ये बता रहा है वैल्यूज़ 5000 है और इसकी सेल्स कितनी हुई है यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये सेल्स बता रहा है 25,000 ये सेल्स यहाँ पे हुई है। तो इसी प्रकार ये आगे भी चार्ट बना हुआ है। इसके बाद आगे हम डेट फील्ड को यहाँ पे इसको चेक करेंगे तो डेट फील्ड यहाँ पे चार्ट में शो हो जाएगी। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया डेट फील्ड पे, यहाँ पे चेक किया तो इसके साथ यहाँ पे डेट भी आ गई। ये देखो डेट यहाँ पे बन के आ गई। इसके बाद यहाँ पे डेट फील्ड यहाँ पे आ जाएगी और यहाँ से भी हम इसको फिल्टर कर सकते हैं, सोल्ट कर सकते हैं। अगर कुछ भी सोल्ट करना है, जैसे सपोज़ करो हमें जो 16 डेट वाले हैं वो चाहिए, उसका चार्ट चाहिए, तो हम यहाँ पे फिल्टर पे जाएंगे और इसको सभी को अनचेक करेंगे। ये देखो अनचेक किया। अब किस डेट वाला चार्ट यहाँ पे हमें चाहिए, सपोज करो हमें ये 16 डेट वाला यहाँ पे चार्ट चाहिए, तो यहाँ पे 16 डेट यहाँ पे हम चेक करेंगे। चेक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो इससे क्या होगा, हमारे पास जो चार्ट बन के आएगा वो 16 डेट वाला ही आएगा, बाकी नहीं आएगा। ये देखो ओके पे क्लिक किया, ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये 16 डेट यहाँ पे आ गई। ये 16 डेट इसका ये चार्ट है। ये पेन ड्राइव लिया था, किसने लिया था, मोहित ने लिया था, और कितने का लिया था ये देखो इसका चार्ट बना हुआ है यहाँ पे, ये 900 का लिया था। और इसकी जो सेल है वो कितनी हुई है यहाँ पे, ये देखो सेल जो है, देखो ये सेल का चार्ट यहाँ पे बना हुआ है। ये सेल यहाँ पे हुई है 13,500 यहाँ पे सेल हुई है। डेट के हिसाब से भी हम यहाँ पे इसको सॉर्ट कर सकते हैं। अगर हमें फिर ये सभी चाहिए, सभी डेटें यहाँ पे चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे डेट फिल्टर यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको सेलेक्ट ऑल इसको चेक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो यहाँ पे जितनी भी डेटें यहाँ पे हमने ली थी वो सभी डेटें यहाँ पे आ जाएंगी। तो इस प्रकार हम डेट के हिसाब से भी डेटा को सॉर्ट कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे चार्ट पे क्लिक करेंगे। चार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे pivot chart टूल यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे हम एनालाइज टैब पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया है इंसर्ट स्लाइसर। इंसर्ट स्लाइसर अगर हम डेटा को फिल्टर करना चाहते हैं तो हम इसके ज़रिए डेटा को फिल्टर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे इंसर्ट स्लाइसर। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये स्लाइसर यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो ये स्लाइसर यहाँ पे आ गया है, जिसमें दिया गया है ये फील्ड यहाँ पे दी गई है। कस्टमर नेम चाहिए, इससे हमने फिल्टर करना है, या आइटम नेम से करना है, या प्राइस से करना है, सेल्स से करना है, डेट से करना है, किससे करना है। तो हम ये कस्टमर नेम यहाँ पे इसको चेक करेंगे तो इसका स्लाइसर यहाँ पे बन जाएगा। ये देखो यहाँ पे इसको चेक किया, चेक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे कस्टमर नेम यहाँ पे आ जाएंगे। ये देखो जितने भी हैं ये कस्टमर नेम यहाँ पे आ जाएंगे। इसको हमने फिर यहाँ पे रखा। रखने के बाद इसकी थोड़ी सी हम यहाँ पे हाइट को बढ़ाएंगे तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया और विड्थ भी इसकी बढ़ानी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये विड्थ बढ़ गई। इसके बाद यहाँ पे नेम का स्लाइसर बन के आ गया है। अब हम जिस नेम के ऊपर क्लिक करेंगे उसी का चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। ये देखो जैसे हमने फर्स्ट पे क्लिक किया अमित पे, तो अमित का यहाँ पे चार्ट बन के आ जाएगा, बाकी चार्ट यहाँ से हट जाएंगे। यहाँ पे क्लिक किया अमित, और ये देखो अब ये जो है अमित का यहाँ पे चार्ट बन के आ गया, बाकी चार्ट यहाँ से हट गए।
इसके बाद और चाहिए, जैसे यहाँ पे मोहित इसका चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो मोहित का यहाँ पे चार्ट आ गया और यहाँ पे ये रिकॉर्ड भी यहाँ पे मोहित का शो कर रहा है। सुरेश का चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो सुरेश का चार्ट बन के यहाँ पे आ गया। ये यहाँ पे एक का ही चार्ट बन के आ रहा है। अगर हम यहाँ पे दो का चार्ट बनाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे मल्टी सेलेक्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे किसका और किसका चाहिए, एक तो सुरेश का यहाँ पे चार्ट बना हुआ है और इसके बाद मोहित का यहाँ पे चार्ट ये भी साथ में आए तो यहाँ पे मोहित पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो दो का चार्ट यहाँ पे बन के आ जाएगा। एक सुरेश का आ गया, यहाँ पे सेलेक्ट सुरेश है इसका आ गया, और इसके बाद यहाँ पे सिलेक्ट मोहित है और इसका आ गया। इसके बाद और चाहिए बॉबी का भी चाहिए तो यहाँ पे बॉबी पे क्लिक किया, बॉबी का चार्ट यहाँ पे बन के आ गया। अगर हमें सभी यहाँ पे चाहिए तो हम सभी पे यहाँ पे इसको सेलेक्ट करेंगे तो सभी यहाँ पे आ जाएंगे। ये देखो सभी का यहाँ पे चार्ट बन के आ जाएगा। इसके बाद ये स्लाइसर अगर हमने हटाना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसके बाद डिलीट की प्रेस करेंगे तो ये देखो ये स्लाइसर यहाँ से चला जाएगा। इसके बाद फिर हम यहाँ पे चार्ट पे क्लिक करेंगे, ये देखो पाइवट चार्ट टूल में आ गया है डिज़ाइन, यहाँ पे डिज़ाइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे चार्ट के बहुत से डिज़ाइन है। अगर हम इनको चेंज करना चाहते हैं तो डिज़ाइन को चेंज कर सकते हैं। ये यहाँ पे लेआउट दिए गए हैं, चेंज करने हैं तो यहाँ से लेआउट चेंज कर सकते हैं हम, कोई भी लेआउट चाहिए। ये देखो चेंज हो रहा है तो जिसके ऊपर क्लिक करेंगे वही लेआउट यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। अगर ये जो कलर दिया गया है इसको चेंज करना है चार्ट का तो हम यहाँ पे चेंज कलर पे जाएंगे और कलर पे जाने के बाद ये देखो ये कलर आ रही है, ये जो भी कलर चाहिए उस कलर पे ये आ जाएगा। सपोज करो हमें ये कलर चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया तो चार्ट का कलर ये आ जाएगा। इसके बाद है आगे चार्ट स्टाइल, यहाँ पे बहुत से चार्ट स्टाइल दिए गए हैं, जो भी चार्ट स्टाइल हमें चाहिए उस पर क्लिक करेंगे वही चार्ट स्टाइल यहाँ पे आ जाएगा। ये चाहिए तो ये यहाँ पे आ जाएगा, या और चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और भी यहाँ पे चार्ट स्टाइल दिए गए हैं। सपोज करो हमें ये चार्ट स्टाइल चाहिए, यहाँ पे हमने क्लिक किया तो क्लिक करने के बाद ये देखो ये चार्ट स्टाइल यहाँ पे बन के आ जाएगा। इसके बाद है switch row column. Switch row column से क्या होगा, ये स्विच हो जाएगा। जैसे हमें ये फर्स्ट सुरेश का रिकॉर्ड यहाँ पे स्विच करना है तो हम इसको स्विच कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्विच पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये सारा रिकॉर्ड यहाँ पे स्विच हो जाएगा। यहाँ पे फर्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे बता रहा है ये कि सुरेश नेम है इसने जॉयस्टिक ली हुई है और कब ली हुई है, थर्टीन को ली हुई है, और यहाँ पे जॉयस्टिक कितने की ली हुई है, सिक्स वन ज़ीरो। तो इस प्रकार ये यहाँ पे रिकॉर्ड ये स्विच कर सकते हैं। इसके बाद इसको हटाना है तो हम फिर यहाँ पे स्विच रो कॉलम पे क्लिक करेंगे, ये यहाँ से हट जाएगा। इसके बाद आगे है सेलेक्ट डेटा। अगर डेटा सेलेक्ट करना है कि कौन सा चाहिए कौन सा नहीं चाहिए तो यहाँ से कर सकते हैं, या फिल्टर के ज़रिए भी हम इसको कर सकते हैं। इसके बाद है चेंज चार्ट टाइप। अगर ये चार्ट है इसको चेंज करना है तो यहाँ से हम इसको चेंज कर सकते हैं। किस में चेंज करना है, यहाँ पे स्टाइल दिए गए हैं, ये लाइन में करना है, पाई में करना है, बार में करना है, एरिया में करना है, तो यहाँ से हम इसको चेंज भी कर सकते हैं। इसके बाद है मूव चार्ट। अगर ये चार्ट हमें अगली शीट में चाहिए, जैसे सपोज करो हम ये एक नई शीट यहाँ पे इंसर्ट करते हैं, ये देखो एक नई शीट यहाँ पे हमने इंसर्ट की। इंसर्ट करने के बाद ये शीट नंबर सेकंड यहाँ पे आ जाएगा। अगर ये चार्ट जो है, ये फर्स्ट शीट में जो चार्ट है, ये चार्ट हमने सेकंड यहाँ पे शीट पे लाना है, तो ये कैसे करेंगे, या यहाँ पे पाइवट टेबल शीट इसमें लाना है तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे मूव चार्ट पे क्लिक करेंगे। मूव चार्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे यहाँ पे न्यू शीट दिया गया है, ऑब्जेक्ट इन दिया गया है। अगर ये शीट नंबर सेकंड पे ले जाना है तो ऑब्जेक्ट इन पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे शीट सेकंड यहाँ पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। ये शीट सेकंड पे ये चार्ट आ जाएगा। ये देखो फर्स्ट शीट से ये चार्ट हट गया और ये सेकंड शीट में ये चार्ट आ जाएगा। अगर ये चार्ट हमें यहाँ पे चाहिए तो पाइवट टेबल यहाँ पे लाने के लिए हम क्या करेंगे, फिर यहाँ पे शीट सेकंड यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद डिज़ाइन टैब पे जाएंगे, यहाँ पे मूव चार्ट पे जाएंगे और इसके बाद शीट सेकंड से यहाँ पे क्लिक करेंगे और पाइवट टेबल यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जो चार्ट है पाइवट टेबल शीट में आ जाएगा। ओके पे क्लिक किया, ये देखो ये जो पाइवट टेबल शीट है यहाँ पे ये चार्ट बन के आ जाएगा। अगर फिर हमने इसी चार्ट को फर्स्ट शीट पे ले जाना है तो फिर हम यहाँ पे डिज़ाइन टैब पे क्लिक करेंगे, मूव चार्ट पे क्लिक करेंगे और पाइवट टेबल यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे शीट वन पे क्लिक करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे तो ये जो है शीट वन पे ये चार्ट बन के आ जाएगा। इसके बाद pivot chart टूल्स में फॉर्मेट टैब है। अगर ये जो चार्ट है इसको शेप स्टाइल में हम चेंज करना चाहते हैं, ये सभी शेप स्टाइल दिए गए हैं और भी यहाँ पे शेप स्टाइल है, कौन सा स्टाइल चाहिए उसके ऊपर हम क्लिक करेंगे, उसी स्टाइल में ये बन के आ जाएगा। इसके बाद आगे है शेप फिल। अगर हमने इसकी बैकग्राउंड इसको हमने चेंज करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, किस कलर में चाहिए, यहाँ पे कोई भी कलर लेंगे, जैसे सपोज करो हमें ये कलर चाहिए, यहाँ पे हमने डार्क ब्लू पे क्लिक किया तो ये बैकग्राउंड इसकी यहाँ पे चेंज हो जाएगी। इसके बाद अगर इस ग्राफ की हमने आउटलाइन कलर चेंज करना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो आउटलाइन कलर यहाँ पे क्लिक किया तो ये आएगा, यहाँ पे ये ये आउटलाइन कलर यहाँ पे आ रहा है, ये ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक किया तो ये आ जाएगा।
तो इसको भी हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। इसके बाद फॉर्मेट टैब में अगर हमने ये जितना भी यहाँ पे लिखा हुआ है, ये जैसे ये नेम लिखे हुए हैं सुरेश, अमित, बॉबी, मदन, साहिल, ये जो है इनका हमने वर्ड आर्ट स्टाइल चेंज करना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो चेंज हो रहा है। और चाहिए यहाँ पे क्लिक किया। जैसे यहाँ पे बहुत से वर्ड आर्ट स्टाइल दिए गए हैं, जिसके ऊपर हम क्लिक करेंगे उसी में ये आ जाएगा। यहाँ पे ये चाहिए तो यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो ये वर्ड आर्ट स्टाइल यहाँ पे आ जाएगा। तो इस प्रकार हम चार्ट को अपने ढंग से बना सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने Pivot Chart के बारे में डिटेल में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।